नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, बात कर रहे हैं मकर राशि। सूर्य का राशि परिवर्तन हो चुका है और सूर्य तीन ग्रहों के साथ बैठकर तीन ग्रही योग बना रहे हैं, यानी सूर्य बैठेंगे बुध और गुरु के साथ। बुध जो कि सूर्य के बेटे हैं और बुध और गुरु में बैर है, यानी कि शत्रु और मित्र सभी एक साथ होंगे तो जीवन पर क्या इसका प्रभाव होगा, आइए जानते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि सूर्य के राशि परिवर्तन से क्या मिलने वाला है आपको। सूर्य हमारे शरीर के आँख, हड्डी, पेट और हार्ट स्वास्थ्य का कारक है और सूर्य अब तक नीच राशि में चल रहे थे, यानी तुला राशि में, अब नीचता हट जाएगी और ग्रहों का राजा सूर्य अपनी मित्र राशि वृश्चिक राशि में चले आए हैं और यहाँ से आपके जीवन पे इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। मालव्य नामक महापुरुष राजयोग बन रहा है जो कि आपके कैरियर और रोजगार के बन, घर में बनना हुआ है। तो यहाँ पर आपको यह योग ऊंचाइयाँ देगा, बड़ा पद देगा, यानी आप अगर बिजनेस करते हैं तो आपके बिजनेस में तरक्की होगी। आप नए कार्य की शुरुआत करते हैं तो वहाँ पे सफलता मिलेगी। अगर आप जॉब नहीं कर रहे हैं और एग्ज़ाम वगैरह दे रहे हैं तो आपको जॉब की प्राप्ति होगी और अगर जॉब कर रहे हैं तो आपका प्रमोशन होगा और आपका मनचाहा आपके तनख्वाह भी बढ़ेंगे, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा। ये जो त्रिग्रही योग बन रहा है आपकी कुंडली में दोस्तों, वैसे तो जैसे हमने बतलाया कि सूर्य, बुध और गुरु तीनों यानी मित्र शत्रु सब मिले हुए हैं एक साथ और बैठकर राजयोग बना रहे हैं। तो ये तीनों जो राजयोग बना रहे हैं उसके परिणाम क्या होंगे, इसके पहले हम जानते हैं कि सूर्य के साथ जो भी ग्रह बैठता है सूर्य सभी को अस्त कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर आपके लिए बहुत अच्छा समय है, आप सफल रहेंगे हर कार्य में। नौकरी रोजगार में आपके लिए तरक्की के योग बने हुए हैं और अगर आप चाहते हैं कि नौकरी दूसरी आप कर, करना है, नौकरी चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। साथ ही साथ आपके रोजगार में इस समय बेहतरी आपको मिलेगी, यानी आपको प्रॉफिट होगा। आपका जो फंसा डूबा हुआ पैसा है वो भी वापस आएगा। लंबे से समय से चली आ रही जो परेशानियां थी, आपकी मानसिक टेंशन थी, वो भी आपकी दूर होते हुए दिख रही है। ये मालव्य नामक महापुरुष राजयोग जो बना हुआ है, मंगल से जो बना है, तो ये आपके जीवन में मंगल ही मंगल करेगा।
अब तक आपकी जो भी परेशानियाँ हैं उनसे तो निजात मिल ही रही है, साथ साथ नई जॉब मिल रही है, व्यापार में उन्नति हो रहा है और शुभ समाचार की प्राप्ति हो रही है। आपके व्यापार में आप चाहें तो इस समय पैसों का इन्वेस्ट करके व्यापार को आप बढ़ा सकते हैं, आपको लाभ होगा। ये पूरा एक महीना यानी कि अगर कहें तो 16 नवंबर से लेकर 16 दिसंबर तक का जो वक्त है आपके लिए बेहतर है, अच्छा है। कोई ख़ास परेशानी वाली बात यहाँ पर नहीं है। तो दोस्तों, इस समय का आप पूरा फ़ायदा उठाइए और अपनी लाइफ में आगे बढ़िए। धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ।